राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है न्याय। मम्मी रजनी के पापा का फोन आया था, उसकी मम्मी की तबीयत अचानक खराब हो गई है, हॉस्पिटल लेकर गए हैं, तो मैं और रजनी निकल रहे हैं। रजनी तैयार हो रही है, तब तक दीदी आप केवल रोटियां सेक दीजिए, उसने सुबह से कुछ नहीं खाया है, थोड़ी खा लेगी तो सही रहेगा। अपनी माँ के कमरे में आकर आदर्श ने बहन शीतल से कहा, अरे बेटा हॉस्पिटल लेकर के गए हैं ना, तो ठीक हो जाएगी, तुम लोगों को जाने की जरूरत नहीं है। और वैसे भी तुझे तो पता है उसकी मम्मी की तबीयत तो अब खराब हुई है, लेकिन मेरे ऑपरेशन को भी अभी ज़्यादा समय नहीं हुआ है, तो फिर वो चली जाएगी तो कौन संभालेगा। ऊपर से शीतल भी आई हुई है, भाई उसके बिना यहाँ तो मैनेज नहीं हो पाएगा, इसीलिए फिलहाल रहने दो, इतनी भी ज़रूरत नहीं है जाने की। अपना और अपनी बेटी की जिम्मेदारियों से पल्ला झाड़ते हुए रजनी की सास ममता जी ने रजनी की मायके जाने पर विराम लगाना चाहा। दूसरी तरफ अंदर तैयार होती रजनी के कानों में जब ये शब्द पड़े तो ऐसा लगा जैसे किसी ने उसके कानों में गर्म शीशा घोल दिया हो। ऐसे कैसे हो सकता है, जब मेरी माँ अस्पताल में भर्ती है तब मुझे जाने से कोई कैसे रोक सकता है? कोई कैसे एक बीमार माँ से मिलने के लिए उसकी बेटी को रोक सकता है, वो भी केवल इसीलिए कि उनकी सास की ऑपरेशन को बीस दिन हुए हैं और ननद मायके घूमने आई है। ये कैसा न्याय है? लेकिन नहीं, इस बार मुझे आवाज़ उठानी ही पड़ेगी, क्योंकि इस बार बात मेरी माँ के तबीयत की है। ये सोचकर वह भी अपने सास के कमरे में आ गई, लेकिन वह कुछ कहती इससे पहले ही उनका बेटा उनके समझाने की कोशिश कर रहा था। माँ कैसी बात कर रही हो, रजनी की माँ की तबीयत खराब है, वो हॉस्पिटल में है, ऐसे में एक बेटी को अपनी माँ से मिलने की इजाज़त भी नहीं है, तो फिर तुम्हारे ऑपरेशन के बाद दीदी क्यों आई हुई है? जब दीदी अपनी बीमार माँ से मिलने आ सकती है तो फिर रजनी क्यों नहीं जा सकती? आदर्श ने माँ को समझाने की कोशिश की। वह बेटा, अपनी बीवी के लिए तू हमसे लड़ने आ गया, और तो और तेरी इकलौती बहन जब मायके आई है तो उसे भी तूने ताना दे दिया। सही है बेटा, सही शिक्षा मिल रही है तुझे, सही पढ़ा रही है तेरी बीबी तुझे। ममता जी ने गुस्से में कहा। माफ कीजिएगा मम्मी जी, लेकिन ना मुझे कुछ पढ़ाने की जरूरत है और ना ही मैंने कुछ पढ़ाया है, जो सच है वही कह रहे हैं। रही बात मेरे मायके जाने की तो मैं जाऊंगी, मुझे कोई नहीं रोक सकता। और हाँ, जो आप कह रही है ना कि आपकी सेवा कौन करेगा, तो दीदी है ना, वो करेगी आपकी सेवा।
जब मैं अपनी माँ के पास उनकी सेवा करने जा सकती हूँ तो फिर क्या दीदी इतना भी नहीं कर सकती आपके लिए? वैसे आपको याद दिलाना चाहूँगी मम्मी जी की, जब मेरी पीहू पैदा हुई थी ना, तब मेरी सिजेरियन ऑपरेशन हुई थी और 20 दिन बाद दीदी की नॉर्मल डिलीवरी हुई थी। तब आपने ऑपरेशन वाली बहू को छोड़कर अपनी बेटी के पास उनकी सेवा करने के लिए चली गई थी, जबकि उनके ससुराल में उनकी सास ननद सब मौजूद है, भरा पूरा परिवार है। लेकिन आपको लग रहा था कि आपकी बेटी की सेवा अच्छे तरीके से नहीं होगी, इसीलिए आप चली गई थी। तब तो आपने मेरे बारे में नहीं सोचा था, तब तो आप दीदी की सेवा करना चाहती थी ना। केवल 20 दिन हुए थे मुझे ऑपरेशन को और घर का पूरा काम कर रही थी। मैं बच्चों को संभालती, इतनी छोटी बच्ची को नहलाना, मालिश करवाना, उसके सारे काम करना, सब कुछ किया है मैंने। और जल्दी जल्दी काम करने की वजह से मेरे शरीर को कितना नुकसान हुआ है ये मैं ही जानती हूँ। मेरी गर्भाशय में सूजन आ गई थी क्योंकि अपने सामर्थ्य से ज़्यादा काम कर लिया था मैंने। तब डॉक्टर के पास जाकर दोबारा इलाज करवाया था मैंने, लेकिन इन सब बातों से आपको कोई फर्क नहीं पड़ा था। तो फिर जब मेरी बारी आई तो आप पीछे क्यों हट रही हैं? और वैसे भी आप दीदी की सेवा करने गई थी ना, तो अब दीदी ही आपकी सेवा करेगी और उस घर की भी। अब गुस्सा करने की बारी रजनी की थी। ये क्या बात हुई भला भाभी, मैंने थोड़ी ना कहा था माँ की आकर मेरी सेवा करो, और वैसे भी कौन सा वो मेरी सेवा भी कर रही थी, भरा पूरा ससुराल है मेरा, उन्होंने किया था सब कुछ, तो मैं क्यों करूं? आप जाओ या ना जाओ अपने मायके, लेकिन मैं तो चली अपने ससुराल। मैं नहीं करने वाली यहाँ पर रहकर मम्मी की सेवा। वैसे भी 20-22 दिन हो चुके हैं ऑपरेशन को, अब मम्मी अपना काम खुद कर सकती है। बाकी काम के लिए रीमा आंटी है ना, थोड़ा ज़्यादा पैसे दे दीजिए उनको, तो खाना भी बना देंगी। मम्मी और भाई के लिए बड़े ही भद्दे तरीके से ननद शीतल ने भी अपना पल्ला झाड़ लिया, जिससे देखकर ममता जी की आंखें भर आई थी, क्योंकि जिस बेटी के लिए बहू को छोड़कर गई थी, आज वही बेटी मुश्किल समय में जरूरत पड़ने पर इस तरीके का व्यवहार कर रही थी। बहू तू चली जा, तेरा वहाँ जाना जरूरी है, मुझे 20-22 दिन हो चुके हैं, अपना काम कर लूँगी। और सही बात है, पैसे देकर बाकी काम भी हो जाएगा। रही बात किसी अपने के पास होने की, तो जब मुसीबत में मेरी बेटी पल्ला झाड़ लिया तो फिर तुमसे क्या उम्मीद कर सकती हूँ।
बल्कि तुमसे इतना जरूर कहूंगी कि माता पिता से बढ़कर कोई नहीं होता। जाओ तुम उनके प्रति अपने फर्ज को निभाओ। कहीं ऐसा ना हो कि आज शीतल ने शर्मिंदा करके मुझे दर्द दिया है, दिल के किसी कोने में वही दर्द समधन जी को भी ना सहना पड़े, इसीलिए तुम जा सकती हो। आंसू भरी आंखों से ममता जी ने कहा, अरे शीतल, अब तू जरा सा शर्म कर ले। मैं तो ये बात पहले ही जानता था कि तू मुसीबत में समय पर काम आने वालों में से नहीं है, लेकिन सोचा था कि अपनी भाभी की ना सही कम से कम तुम माँ की तो सगी हो, लेकिन नहीं, तुझसे तो ये उम्मीद करना ही बेकार है। मैं जा रहा हूँ रजनी को लेकर, और जाते जाते रीमा आंटी को कह देंगी, वह एक्स्ट्रा पैसे लेकर सारा काम कर देंगी और कल सुबह की तेरी भी टिकट बनवा दूंगा। इतना सुनने पर भी तुमको जरा सा भी शर्म आई है। वो अपने फैसले पर अड़ी रही, लेकिन दूसरी तरफ रजनी एक बार फिर से अपने दोनों परिवार के बारे में सोचने लगी। सुनिए, ऐसा करते हैं, दीदी की टिकट कल दोपहर के बनवा दीजिए और आप सुबह तक मुझे छोड़कर वापस आ जाइएगा। अगर मेरी माँ को मेरी ज़रूरत है तो यहाँ पर मम्मी जी को भी आपकी ज़रूरत है, इसीलिए बेहतर यही होगा कि हम दोनों ही अपने अपने फर्ज निभाए, बाकी जिसकी मर्जी जो करे। इतना कहकर रजनी और आदे आदर्श दोनों ही चल पड़े अपना अपना फर्ज पूरा करने। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो पे आपकी क्या राय हमें comment करके जरूर बताइएगा। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हरि बोल।